Multiple Item GST Rate Setup एक स्क्रीन में सारे Stock Item की GST Details View Entry Edit करने के लिए Gateway पर Inventory Info Tax Rate Setup GST Select करे आप Stock Groups और उसके अंदर के Stock Items की List GST Details के साथ पाएंगे सभी Stock Groups Stock Item की List Hierarchical Structure में मिलेगी अब आप GST के संबन्द में Unfilled Data Entry कर सकते है GST Group या Stock Item का चायन करे करसर को Line पर रखे और Space बार दबाएं Line चायन करने पर उसका Color हरा हो जाएगा अब GST Details Entry करने के लिए S-Set Rate बटन पर क्लिक करे और GST Details Entry करे दाइं और बटन बार के F5 Tax Rate ट्वाइज बटन से Tax Rate के मिताविक फिल्टर कर सकते है GST Rate सुन्य करने के लिए S-Clear Stock बटन क्लिक करे GST Accounting with Tally ERP9 इस किताब में GST के विवरन, GST Rules, GST IN Portal और GST Accounting with Tally ERP9 बिश्तित है जो की Tally Guru के इस YouTube चैनेल में दिखाया और समझाया गया है यह किताब Professional Accountant के लिए है जो अपने Organization में Tally ERP9 से Accounting कर रहे है Tally ERP9 Training Guide यह किताब सिख चार्ति के लिए है जो Tally ERP9 सिख रहे है यह किताबे अपने स्थानिया Book Stores, Online विक्रेताओं या सिधा Publishers से Online खरीच सकते हैं जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे Description Area में दिया गया है नए वीडियो की Notification प्राप्त करने के लिए इस वीडियो के नीचे Subscribe बटन और बेल आइकन पर क्लिक करें अपडेटेड वीडियो और संबंधित Materials प्राप्त करने के लिए इस वीडियो के Description Area में दिये गए लिंक पर क्लिक करें